हाई गाईज वेल्कम बेक टू माई चैनल मैं हूँ सुगर मौन मेरी चैनल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के जो डे का सबसे इंपोर्टेंट मील लेकर आई हूँ यानि की इमनी स्नैक्स मैंने हर बात कर ली मौनिंग पर बात कर ली मौनिंग ब्रेफास पर बात कर ली लेंज पर बात कर ली लेकिन अभी मैं स्नैक्स को थोड़ा सा अवाइट किया हुआ था कि हम डिनर किस तरह का ले अगर हमने थोड़ा से हैवी स्नैक इवनिंग में नहीं लिया है तो हम डिनर में थोड़ा ज्यादा खा लेते हैं जो हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है तो इसनेक्स में ऐसी चीजे लिजे जो फुल अफ फाइबर हूं और आपके पिट को बहुत अच्छे से भारा फील कर रहा है ज्यादा देर तक जिसने कि आप डिनर थोड़ा सा कम क्वांटिटी में ले हैं जो आपकी हैथ के लिए काफी बेनिफिशियल रहेगा और बहुत ही टेस्टी सनेक लेके आई हूँ बहुत एकसाइटेड हूँ मैं इस वीडियो के लिए कि आप लोगे साथ मैं यह रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और मतलब कि मैं इसे काफी दिनों से ले रही हूँ लेकिन थोड़ा सा टाइम की वज़े से मैं आप लोगों के साथ यह जो है इस सनेक नहीं शेयर कर रही थी लेकिन कावी टेस्टी सनेक है और सबको पसंद आने वाला है बहुत ज़दा एकसाइटेड हूँ मैं मतलब क्योंकि जब खाना खाया हूँ मैं बारा एक दो बजे खाया होता और जब पांचे बस्ते है तो हमें भूख लगती है और उस समय हम थोड़ा सा अपने आपको नहीं रोख पाते हैं और नहीं रोख पाने में अगर आप में कुछ भी उल्टा सीधा खा लिया तो वह कहीं न अगर अभी तक आप मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है और मुझे देख रहे है तो मुझे अगर उस रेसेपी को देखना है तो फर्स्ट अपॉल मेरे चानल को सब्सक्राइब करिए और उसके बगल में जो लिंक इती छोटी सी बैल आइकन लगी है उसे प्रस करना ना भूले ताकि आप मेरे लेटिस वीडियो का अपडेट पासके तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ तो फ्रेंड्स इस्टेट स्टी से स्नैक बनाने के लिए आपको चाहिए भुट्टा जिसे भुट्ट भी बोलते हैं लेकिन ये धिहान रखिएगा कि आपको तो ये चीज बहुत धिहान रखना है कि आपको जो नॉर्मल ठेले पे मिलते हैं लोकल मार्केट में मिलते हैं आपको वही बुट्टे लेने हैं और आपको जिस एकोर्डिंग खाने वाले हो आप एक या दो जैसे भी बना सकती हैं तो सब के जो दाने हैं आपको सप्रेट क स्पाइल करके अपने फ्रिज में भी टोर कर सकते हैं मैंने पूरे दाने निकाल लिये हैं और आपको इसे देखनाने है कि थोड़ा बहुत साफ कर लीड़ी जो आपको भी लगे इस में उसके बाद आपको इसे कुकर में डाल के मतलब की थोड़ा सा डानों के उपर पानी और उसमें रॉक सॉर्ड डालके जो सेंधा नमक होता है उसके बाद आपको दो या तीन सीटी लगानी है वसी धिया धियान रखेगा जब यह भुट्टा खरीदे तो थोड़ा सा मुलायम होना चाहिए तब ही अच्छा सा पकेगा अगर टाइट हो गया है तो आप 4-5 सीटी तो इसके बाद मैं आपसे लाद पचांगी यहां पोलो दो पहँंसो के इसमें जाल भुट्टे मैं लाद पहोंगी तो यहां पर मेरे जो कॉर्ण होता हमारेग जादा सीटी орт गवानी है वो यह तो मेरे मेरे जो कॉर्ण है वह बॉत यहां बॉल हो चुके हैं इनकी सीटी भी निकाल चुकी हूँ इसके बाद आप बारी आती है इनको चांट बनाने की तो आपको इसका पूरा पानी जो है वो निकाल देना है आप किसी भी हेल्प से निकाल सकती है और इस पूरे भुट्टे को आपको किसी भी बाउल में निकाल के रखना है उसके बाद आप जो भी मसाले खाती हूँ या फिर आप प्याज खाती हूँ आप ठमाटर खाती हूँ जैसा आपका स्वाद है वो उसके अक्वाडिंग मनाना है जैसा मेरा टेस्ट है यहाँ पे मैं उस अक्वाडिंग मना रही हूँ लेकिन आप इसमें फ्लेवर्स दे सकते हैं आप ती मिर्श डालूगी और नियुक्त भूणी दालूगी और थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए चाट मसाला यूज करूगी इसे काफी अच्छा फ्लेवर आएगा और जस लाइक चाट का भी फ्लेवर आएगा आप चाहें तो और तीक भी कर सकते हैं लेकिन और इसके बाद मैं थोड़ा सा नीमबू भी आड़ करूँगी वो मैं प्लेट में निकालने के बाद आड़ करूँगी यह आपके अकोर्डिंग है कि आप इसमें कैसा फ्लेवर देखना चाहते हैं या खाना चाहते हैं आप उपर से हरी धन्या भी आड़ कर सकते हैं आप थोड़ी सी वैजीज वोई फिर आपको पर है यहांरे प्लेट में से निकाल रही हूं जितना मैं उन्हें यह सर्फ करूंगी और मैं इसमें हाफ लैमन डालूंगी क्योंकि खटा बहुत ही टेस्टी लगता है खाना इन सारी चीजों को एक बार ट्राइ जरूर करिएगा इस रेसिपी को यकीन मानिए काफी अच्छा है और आपके वेट मैनेज एंड वेट लॉस तोनों म कि अच्छा है कितनी टेस्टी रेसिपी थी और फुल फाइबर थी जिसे खाएंगे बहुत दिर तक पेट अपका फुल रहेगा और वेट विल्कुल भी गेन नहीं होगा बहुत टेस्टी भी रहेगा क्योंकि लोगों के मैन में यह होता है ना कि मतलपी टेस्टी नहीं होत है खाना जो होता है और जो वेट लॉस करते है बिल्कुल वैसे ही होता है विकार सा घास पूसा लेकिन मैं आप लोगों के लिए बहुत टेस्टी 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 रेसिपी लेके आती हूं जिसे कि आप मोटिवेटर है और उसको फॉलो करते रहे बीच में अपनी जो ड